नमस्कार आप सभी को। इन दिनों काफ़ी सारी ऐसी क्वेरीज आ रही हैं Vmou कोटा स्टूडेंट्स की, जैसे कि अब स्कॉलरशिप के जो फॉर्म चल रहे हैं, आपकी फ़ी जो आपकी रिफ़ंड की जाती है, रीइंबर्समेंट होता है फ़ीस का, स्पेशली खाली जो गर्ल्स कैंडिडेट्स है या स्टूडेंट्स है उनके लिए ही है ये। अब यहाँ पर बहुत सारी क्वेरीज है कि कौन-कौन फॉर्म फिल कर सकता है और जिसमें कि आपने अपने कमेंट्स भी दिए हैं, जिसमें सबके अलग-अलग कुछ प्रॉब्लम्स है, जिसमें कॉमन कुछ प्रॉब्लम्स है उन पर हम बात करेंगे। और एक प्रॉब्लम आपकी जो रिसीट डाउनलोड करने की है कि जो आपने पेमेंट करा है, फ़ी जो फिल जो आपने दी है उसका जो आप प्रिंट है, रसीद है, वो किस तरह से लेंगे। तो यहाँ पर आपको जो Vmou की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहीं पर आपको जब स्क्रॉल करेंगे आप, तब आपको जो ऑप्शन मिलता है फिर रिसीट डाउनलोड का, वहीं से आप जो है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, स्कॉलरशिप वाला जो वीडियो था। इसके अलावा उसको आपको डाउनलोड करके जो है साथ ही साथ प्रिंट लेकर के आपको रीजनल सेंटर से वेरीफाई करवा करके फिर अपलोड करना है। तो यहाँ पर जो आपका स्कॉलरशिप के बारे में बात है उसके बारे में मैंने आज ही जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर एक लिंक भी शेयर किया था, जिस पेज पर आपको सारी जानकारियाँ, कौन-कौन से रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, किस तरह से फॉर्म फिल करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रेडी रखने हैं, और ये सारी चीज़ें वहाँ पर थी। फॉर्म फिल करने का जो पूरा प्रोसेस था वो भी दिया हुआ था। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम चैनल का मिल जाएगा या फिर आपको डायरेक्ट जो वेबसाइट का लिंक है वो भी यहाँ पर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब यहाँ पर हम बात करें साथ ही फ़ी रिफ़ंड को लेकर के कि किस तरह से फ़ी जो है रिफ़ंड की जाती है, रिइंबर्समेंट होता है, कौन-कौन एलिजिबल है नहीं है इसको लेकर के, तो इसकी जो पूरी गाइडलाइन है वो एक बार आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा, जो कि हम यहाँ पर देखते हैं। जैसे कि आपको पता है कि बालिका दूरस्थ जो शिक्षा योजना है वो आपकी जुलाई 2012 से जिन लोगों ने एडमिशन लिया है, मतलब जिन के फीमेल कैंडिडेट्स ने एडमिशन लिया है उन्हीं के लिए ही है। तो ये आपका यहाँ पर ऑर्डर आया हुआ है इसके लिए। और यहाँ पर हम बात करें कौन-कौन एलिजिबल है नहीं है इसके बारे में, स्पेशली यहाँ पर जिन्होंने ओपन जो डिस्टेंस एजुकेशन में ही एडमिशन ले रखा है वो ही यहाँ पर एलिजिबल हैं, ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर यहाँ पर कोई एज लिमिट यहाँ पर नहीं है। साथ ही साथ ये स्कीम है वो केवल गर्ल कैंडिडेट के लिए या गर्ल्स कैंडिडेट्स के लिए ही है, ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। जिसमें कि वो यूजी कोर्स कर रही हो, पीजी कोर्स कर रही हो, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स कोई भी कर रही हो तो यहाँ पर वो एलिजिबल है, ठीक है। इसके अलावा ये आपका डिस्टेंस एजुकेशन में ही काम आएगा, जैसे कि डिस्टेंस एजुकेशन आपकी Vmou से Ignou से हो रही है। इसके अलावा अगर कोई कैंडिडेट ऐसा है जो कि फ़ी रिम्बर्समेंट जो आपका स्टेट की तरफ से और भी, जैसे कि आ, आपको जो कैटेगरी वाइज अलग-अलग कहीं से जो स्कॉलरशिप मिलती है वो अगर आप ले रहे हैं एसएसओ से फॉर्म फिल करके, जिस तरह से आपका होता है एसटी की वेबसाइट पर जितनी भी आपकी वेरियस जो स्कॉलरशिप है, अगर वो आपको मिल रही है फिर भी आप ये फॉर्म फिल करेंगे तो आपको वो नहीं मिलेगी। तो ध्यान रखिएगा कि आप किस तरह की कोई स्कॉलरशिप नहीं चल रही हो, उसका कोई भी आप लाभ नहीं ले रहे हो तो आपको मिल जाएगी। बाकी आप जो है ये फॉर्म फिल कर सकते हैं आप अगर महिला अभ्यर्थी है तो। अब यहाँ पर हम बात करें कि nature of assistant available under the scheme, तो फ़ी रिम्बर्समेंट होगा आपका UG PG diploma certificate course के लिए under distance education mode for full duration of a course. तो फुल ड्यूरेशन आप कहाँ से काउंट करेंगे, जुलाई 2022 से, ठीक है, इससे पहले का नहीं करेंगे, ठीक है, और जुलाई 2022 से ही है आपका जो फ्रेश एडमिशन रहा है। No other additional grant will be payable. इसके अलावा है procedure of applying and selection procedure under the scheme, किस तरह से आप अप्लाई करेंगे। एप्लीकेशन जो आपकी है डिस्टेंस एजुकेशन स्कीम जो आपकी है 2022 के लिए, यहाँ पर ये आपके उस टाइम से शुरू है और अभी जो 24-25 के फॉर्म चल रहे हैं। यहाँ पर जो ऑफिशियल वेबसाइट है एच टी ई वाली, वहाँ पर आपको शॉर्ट नोटिफिकेशन वगैरह मिल जाते हैं। अभी Vmou ने भी शेयर किया था, जो कि हमने जस्ट कल वाले वीडियो में बात कर रखी है, तो वो आपको रिडायरेक्ट कर देगा एस एस ओ पर, ठीक है। इसके अलावा आपका जैसे ही फॉर्म फिल करेंगे ई मित्र के थ्रू, तो फिर आपको आगे उसको चेक भी करते रहना है कि आपका फॉर्म कंप्लीट है नहीं है, कोई क्वेरी उस पर आई है, कुछ भी आपको कंप्लीट करना है कि ये इनकम्प्लीट है तो उसको कंप्लीट कर देना है, तो उसको चेक भी करते रहना है। साथ ही साथ आपको जो है रिसीट वेरीफाई करके ज़रूर अपलोड करनी है, वो इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आपका आधार जनाधार ये तो ज़रूरी है स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए, तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। ड्यूरेशन ऑफ फी रिम्बर्समेंट थोड़ा सा टाइम इसमें लगता है, तो ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर हम बात करें, एक और इम्पॉर्टेंट ये है कि जैसे कि आपने पहले सेशन के लिए या पहले ईयर के लिए तो फॉर्म फिल कर दिया, आपकी फ़ी भी रिफ़ंड हो गई, ठीक है, काफ़ी कैंडिडेट को हुई भी है, ग्रुप पर भी आप पहले पूछ लेना। अब यहाँ पर है कि रिन्यूअल किस तरह से होगा। रिन्यूअल मतलब आप नेक्स्ट ईयर का मान लो बीए कर रहे हैं या फिर एमए कर रहे हैं तो आपको नेक्स्ट ईयर की भी तो लेनी है ना फ़ी और रिफ़ंड, तो उसके लिए भी आपको क्या करना है कि रिन्यू जिस तरह से होगी तो यहाँ पर आपको जो दूसरे साल की आपको जो फ़ी आपने पे की है उसको भी आपको इस तरह से जो है कंप्लीट करना है अपना फॉर्म। साथ में आपका जो सेटिस्फैक्ट्री एकेडमिक परफॉर्मेंस भी आपकी रही हो, ये भी आप ध्यान रखें अपने जो फर्स्ट ईयर की है वो। साथ में है कि student failing to get promoted to the next class level would forfeit the benefit of scheme. अगर आप मान लो कि आ, अपना जो पहला साल है वो आप कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, इनकेस आपके काफ़ी सारे सब्जेक्ट में नॉट क्लियर्ड इस तरह से आ जाता है, फिर भी आप जो प्रमोट हो जाते हैं तो इस तरह से आपको जो है इसका कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, फिर से आपका रिन्यूअल नहीं होगा। तो आपको पहली लाइन जो यहाँ पर दी हुई थी वो ज़रूर ध्यान रखनी है। सेटिस्फैक्ट्री एकेडमिक परफॉर्मेंस आपकी होनी चाहिए कि आपने वो पास किया हो, तो ही आपको फिर जो है आपका रिन्यूअल होगा। तो वहाँ पर आपके नॉट क्लियर्ड आ रहे हैं, एन सी एन सी आ रहे हैं, फिर भी आप नेक्स्ट ईयर भरते जाओगे तो वो उसमें नहीं मिलेगा। तो ये इसमें दिया हुआ है, ये ज़रूर ध्यान रख लीजिएगा क्योंकि ये नोटिफिकेशन में तो यही बात की हुई है, बाकी आप इसको और अच्छे से पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है change in course of study will be permitted. अगर आप कोर्स को ही चेंज करते हैं कि एक साल एक या दूसरा फिर चेंज करना चाहते हैं तो उसमें भी आपको नहीं मिल पाएगा, तो ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। इसके अलावा seats for reimbursement of fee, तो ये आपका यूजी सीट है, पीजी सीट्स हैं और ये आपकी डिप्लोमा सीट्स कितनी कितनी हैं इनके लिए आपको मिलेगा। तो और ये जो है नोटिफिकेशन अगर आपके पास नहीं है तो देख लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल पर आपको शेयर किया हुआ है। हालांकि जब से ये जारी हुआ था तभी से शेयर किया हुआ है, आपको फिर से मिल जाएगा। बाकी जो मैंने लिंक शेयर किया है उस पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर शेयर की हुई है। अब यहाँ पर हमने जो कुछ डाउट्स थे, जैसे कि आ, कुछ डाउट्स इस तरह से थे कि हस्बैंड उनके गवर्नमेंट जॉब में है तो वो अप्लाई कर सकती हैं, तो गवर्नमेंट जॉब में है तो इसके अलावा अगर आपको स्कॉलरशिप का कोई लाभ नहीं मिल पा रहा है तो आप एज ए स्टूडेंट वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कोई इसमें इशू नहीं है। अब जैसे कि ये Vmou की ऑफिशियल वेबसाइट है तो यहाँ पर आपको बालिका दूरस्थ शिक्षा योजना का दिख रहा है। इसके अलावा जो फ़ी रिसीट आपको डाउनलोड करनी, प्रिंट करनी है, सॉरी यहाँ पर ऑप्शन प्रिंट का है सीधा, तो यहाँ से आप अपनी जो बेसिक डिटेल्स फिल करके डाउनलोड कर सकते हैं और उसको आप वेरीफाई करवा लीजिएगा, ये चीज़ है। साथ ही साथ एडमिशन को लेकर के है तो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं कि एडमिशन वाला अभी चल रहा है नहीं चल रहा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है अप्लाई ऑनलाइन पर। और यहाँ पर आपकी जो फ्रेश एडमिशन है, प्रोमोटिव फॉर्म है, जैसे कि अभी आपने अगर पिछले साल एडमिशन ले रखा है जुलाई वाले सेशन में, तेईस वाले में, तो आपको सेकंड ईयर के लिए ज़रूर फॉर्म भर देना है, ध्यान रखिएगा। या फिर अगर आप जो जुलाई 2022 में फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया तो तेईस में आपका सेकंड ईयर हो गया, इसके अलावा अभी आपका फाइनल ईयर है तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, अपना प्रमोटिव फॉर्म आप ज़रूर फिल कर लीजिएगा। फ्रेश एडमिशन भी चल रहे हैं, ट्वेंटी फिफ्थ तक इसकी लास्ट डेट है। इसके अलावा एक और क्वेरी है कि रिजल्ट्स अभी तक आना शुरू नहीं हुए हैं, तो यहाँ पर हमने के रिजल्ट सेक्शन में आपको चेक करते रहना है। तो अभी आने शुरू नहीं हुए हैं आपके जून 2024 के जो रिजल्ट्स हैं, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। जितने भी अभी तक के दो तीन सालों में कोविड के बाद में जो एग्ज़ाम्स हुई हैं उनके रिजल्ट जो है अक्टूबर तक आपके आने शुरू होते हैं, तो थोड़ा वेट और कर लीजिएगा आपके। और जैसे ही नए रिजल्ट्स अपडेट होंगे उस तरह से आपको इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो अगर आप नहीं जुड़े हुए हो Vmou Kota daily updates Telegram channel से ज़रूर जुड़िएगा। साथ में हमारा जो नया व्हाट्सएप चैनल है उससे भी आप जुड़ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। इसके अलावा आपकी जो भी क्वेरीज हैं वो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में शेयर कर दीजिएगा, आपको वहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you.